नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज की इस क्लास में, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं दिल्ली पुलिस वैकेंसी 2023 कब तक हमारी वैकेंसी आ सकती है, क्या होता है SELECTION PROCESS, SALARY कितनी होती है, एज क्या होती है, सारी की सारी चीज़ों को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले सारे के सारे स्टूडेंट जो भी दिल्ली पुलिस का इंतजार कर रहा था, दिल्ली पुलिस की वैकेंसी का, तो आप लोगों का इंतजार खत्म हो गया है। सारे के सारी चीजों को डिटेल में आखिरी तक वीडियो को जरूर देखना। सबसे पहले हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी आने वाली है sir? Total number of vacancy है 7547। तो पहली चीज तो ये क्लियर कि मेल की हमारे पास 5000 वैकेंसी और फीमेल की 2500 प्लस वैकेंसी आने वाली है। सर ये आप किसके आधार पर कह सकते हो? आपके सामने यहाँ पर आरटीआई डाली गई थी कि मेरे पास एक स्टूडेंट ने आरटीआई डाली है कि ये बताओ कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी क्या रहने वाली है, तो ये रिप्लाई आया था 6433 वैकेंसी होंगी। इसके बाद दोबारा रिप्लाई आया है आरटीआई का कि टोटल वैकेंसी 7547 होने वाली है। तो इस बिहाफ पर हम कह सकते हैं कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी हमारी होने वाली है 7547, मेल की होने वाली है 5000 और फीमेल की 2500 वैकेंसी। पहली चीज, पहला जो आपका डाउट था कि टोटल वैकेंसी कितनी रहने वाली है। इसके बाद आगे चलते हैं, आप लोगों के लिए एक मैराथन प्लान भी कर रहा हूं जिससे आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हो अभी से लग जाओ, क्योंकि ये आपको पता है ये आपके लिए सुनहरा गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है। तो सारे के सारे इसी चैनल पर एक तारीख को आपके लिए मैराथन क्लास मैं लेकर आ रहा हूं। अब समझते हैं कि मेरे पास क्या प्रोसेस रहता है, वैकेंसी, एज, सारी चीजों को डिटेल में समझते हैं। वैकेंसी हमारे पास 7547 है, ठीक है सर। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, बिल्कुल हमारे पास सितंबर से आपकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हो जाएगी। सितंबर के फर्स्ट वीक में भी आ सकती है, सेकंड वीक में भी आ सकती है। सितंबर ज्यादा दूर नहीं है, अभी से आपको तैयारी करना स्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। SELECTION PROCESS कैसे रहता है सर जी? हमारे पास ऑनलाइन टेस्ट होगा, PHYSICAL होगा और इसके बाद हमारे पास एक मेजरमेंट टेस्ट होगा। इसके बाद SALARY, SALARY यार काफी अच्छी है, अगर आप यहां पर देखोगे 21,700 से लेकर 70,000 के अप्रोक्स आपकी SALARY जा रही है। जॉब लोकेशन आपकी दिल्ली एनसीआर में ही रहेगी और आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट अगर चेक करनी है तो www.ssc.nic.in पर आप लोग चेक कर सकते हो। अब यहां पर थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं कि मेरे पास यहां पर जो वैकेंसी आने वाली है कौन सी कैटेगरी के लिए हमारी कितनी वैकेंसी है। तो यहां पर आपको दिख रहा होगा कि हमारे पास अगर मैं मेल कैंडिडेट की बात करूं तो जनरल वालों के लिए आपकी है 3053 वैकेंसी। इसी तरह से ईडब्ल्यूएस वालों के लिए 542 है, ओबीसी वालों के लिए 287 है, एससी वालों के लिए 872 और एसटी वालों के लिए 302। टोटल वैकेंसी 5056 वैकेंसी है किसकी? आपकी मेल कैंडिडेट की। फीमेल कैंडिडेट की अगर मैं बात करूं जनरल कैटेगरी वालों की है 1502 वैकेंसी। तो हम कह सकते हैं टोटल वैकेंसी हमारे पास अगर देखी जाए तो सात वैकेंसी है, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, आप कौन सी कैटेगरी से ये भी चेक कर लेना कि कितनी वैकेंसी आ रही है कौन सी कैटेगरी में। आगे चलते हैं, हमारे पास SELECTION PROCESS या फिर हम देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाला है। सबसे पहले आप सभी को, सभी के सभी स्टूडेंट जो हैं सबको ट्वेल्थ पास होना जरूरी है। कैंडिडेट की जो एज है 18 से 25 साल होनी चाहिए। कितनी सर? ये ना एज हमारी 18 से 25 साल, रिलैक्सेशन मिलेगा, इसको थोड़ा सा आगे डिस्कस करते हैं, अभी इस चीज को ध्यान में रखें। 18 से 25 आपकी एज होनी चाहिए और ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। साथ ही हमारे पास जितने भी दिल्ली पुलिस का फॉर्म अप्लाई करेंगे सभी के सभी के पास भैया लाइसेंस होना चाहिए, और लर्निंग लाइसेंस जो होगा वो एक्सेप्टेबल नहीं है। पूरी तरह से भैया कंप्लीट हो जाना चाहिए कि हाँ लाइसेंस बन चुका है। और मुझे लगता है कि भैया अगर आप लोग आजकल तो यार हर किसी ने लाइसेंस तो बनवा ही लिया होगा, अगर नहीं बनवाया तो बनवा लेना, चालान भी बहुत कट रहे हैं। कल को भैया आप काटोगे लेकिन ऐसा ना हो कि आज तुम्हारे चालान कट रहे हो। आगे चलते हैं, हमारे पास यहाँ पर हाइट देख लेते हैं। हमारे पास मेल कैंडिडेट की 170 सेंटीमीटर हाइट होती है, लेकिन अगर हमारे पास कुछ एरियाज की बात करें जैसे कि हमारे पास या फिर हिली एरियाज हो गई, या फिर हम बात करते हैं मराठास, डोगरास, आ, कुछ ऐसे स्टेट सिक्किम, नागालैंड, इनके लिए 165 सेंटीमीटर एज है, हाइट है, सॉरी हाइट है 165 सेंटीमीटर। लेकिन अगर मैं बात करता हूं आपकी कैटेगरी, अगर आप किसी भी जैसे दिल्ली से हो, यूपी से हो, तो आपकी जो हाइट होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए। चेस्ट भी यहां पर देख लो 81 से 85 सेंटीमीटर आपकी चेस्ट होनी चाहिए और मिनिमम 4 सेंटीमीटर एक्सपेंशन होना चाहिए। यहां पर आपके लिए अगर फीमेल कैंडिडेट की बात करें, इसी तरह से 157 सेंटीमीटर फीमेल कैंडिडेट की हाइट होनी चाहिए। लेकिन अगर आप किसी भी हिल एरिया से या फिर बिलोंग करते हो सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, इस जगह से, तो आपकी हाइट जो है 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ठीक है, आगे चलते हैं। मेरे पास यहां पर दिया हुआ है एज तो हो गया हमारा इसके, आ, ए, आ, हमारे पास यहां पर क्या देखना है, दिल्ली पुलिस एंड्योरेंस टेस्ट। अच्छा ठीक है, हमारे पास रेस जो है 1600 मीटर की रेस होने वाली है, कितने समय में लगानी है? अगर आपकी एज अप टू 30 है तो आपको 6 मिनट मिलेंगे। लॉन्ग जंप के लिए 14 फीट और हाई जंप आपकी 3.9 की होनी चाहिए। ये सारी की सारी चीजें आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, डिटेल में समझ लेना कि आप लोग जो है फीमेल के लिए भी देख लो 8 मिनट में 1600 मीटर की आपको दौड़ लगानी है। टेस्ट या फिर एग्जामिनेशन जो होगा वो आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है। जिस तरह से यार अभी तो सारे ही सारे एग्जाम हमारे कैसे हो रहे हैं, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हैं। 100 मार्क्स का पेपर है हमारे पास। प्रोसेस देख लेते हैं सारे के सारे। यहां पर रीजनिंग जो है आपकी 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 नंबर के। जनरल नॉलेज का यार जीके का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और आप देख भी रहे हो आजकल, चाहे मैं बात करूं SSC के किसी भी एग्जाम में, mts हो गया, cgl हो गया, chsl हो गया, हर एक एग्जाम में जीएस का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो हमारे पास दिल्ली पुलिस में सबसे ज्यादा रोल आपको दिख भी रहा होगा, 50 क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन। इसके बाद आपका रीजनिंग का मतलब अगर आपने जीएस और रीजनिंग भी कर ली तो ये देख लो भैया आप लोग लो औरों से कितना आगे निकल जाओगे। तो जीएस पे फोकस करना है, रीजनिंग पे, हालांकि करना सब पे है। मैथ हमारे पास पंद्रह क्वेश्चन है पंद्रह नंबर के, उसके बाद कंप्यूटर के दस क्वेश्चन दस नंबर के, टोटल सौ क्वेश्चन आएंगे सौ नंबर के, और टोटल टाइम आपको कितना मिलने वाला है, नब्बे मिनट। नब्बे मिनट मतलब डेढ़ घंटा आपको मिलने वाला है। तो उम्मीद करता हूं ये सारी की सारी चीजें आपको डिटेल में समझ आ गई होगी। इसकी पीडीएफ का लिंक मैं आपको नीचे कमेंट में या डिस्क्रिप्शन में पिन करा दूंगा, सारे के सारे डिटेल में एक बार देख लेना। फिर भी आपको कोई डाउट आता है तो मुझे नीचे कमेंट करके बता देना, मैं उसके लिए अलग से वीडियो बना दूंगा। उम्मीद करता हूं इतनी जानकारी आपको प्राप्त है और खत्म करते हैं आज के सेशन को। जय हिंद, जय भारत, लव यू सभी को। तैयारी करने लग जाओ सारे के सारे, और मिलते हैं सारे के सारे एक तारीख को, जिसके अंदर हम मैराथन प्लान कर रहे हैं। एक ही क्लास में पूरा नंबर एनालॉजी समाप्त करेंगे। Okay guys, thank you, take care, जय हिंद, जय भारत, लव यू सभी को।